दोस्तों, Mathematics में आपने बहुत से नंबर सुने होंगे, real number, prime number, rational number, irrational number, तरह तरह के नंबर। लेकिन आज तो कुछ खास नंबर के बारे में ही मैं आपको बताने जा रहा हूं। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में शुरुआत से लेकर अंत तक। मैं हूं AMIT KAKKAR और आप देख रहे हैं channel AMIT KAKKAR SPEAKS। तो प्यारे दोस्तों, ये तो बड़ा अजीब सा एक नंबर है, Indeterminate number. लोग कंफ्यूज हो जाते हैं Undefined number और Indeterminate number में। बहुत छोटी सी नॉलेज लेकिन एक बहुत बड़े काम की मैं आपको देने जा रहा हूं। कोई आपसे पूछे इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी क्या है, तो लोग बोलते हैं इन्फिनिटी तो यार Undefined number है, तो इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी कोई नहीं जानता इन्फिनिटी कितना बड़ा है, इसीलिए तो बोलते हैं अनडिफाइंड। लेकिन क्या आप इसको जानते हैं, इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी अनडिफाइंड नहीं है, ये एक डिफाइंड नंबर है। चलिए हम लोग एक छोटी सी एक्सरसाइज करते हैं, ना आपको मालूम ना हमें मालूम क्या होने वाला है अगले अगले पेज पे। My dear, एक छोटी सी एक्सरसाइज करते हैं। हम ये मान लेते हैं कि let y is equal to infinity minus infinity. हमें क्या निकालना है बच्चों? हमें निकालना है y, कि y की वैल्यू क्या है। आज पता तो लगे इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी होता क्या है। तो एक काम करो, इस इन्फिनिटी को अगर उस साइड ले जाओ तो क्या मैं कह सकता हूं infinity plus y is equal to this infinity. तो अगला स्टेप क्या आएगा, y plus infinity is equal to this infinity होगा ना मेरे प्यारे बच्चों। दोस्तों अब आप मुझे बताइए y क्या हो सकता है? क्या y वन हो सकता है? यस, क्योंकि वन में अगर हम इन्फिनिटी को ऐड करते हैं तो इन्फिनिटी ही आता है, तो मतलब y में भी वन, y one भी हो सकता है। क्या y to हो सकता है? यस, अगर मैं टू में भी इन्फिनिटी ऐड करूं तो इन्फिनिटी ही आता है। इन्फिनिटी एक ऐसा नंबर है जिसमें कोई भी रियल नंबर ऐड होगा इन्फिनिटी आएगा, तो वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर सकता है। तो इसका मतलब y अगर वन है तो भी यहां सेटिस्फाई हो रहा है, y to है तो भी सेटिस्फाई हो रहा है, y three है, dot dot dot, y may be any real number. Such kind of numbers are called indeterminate number. मतलब हम इन्हें डिटरमाइन नहीं कर सकते, y कुछ भी हो सकता है, इट्स डिफाइंड नंबर, लेकिन इसकी वैल्यू क्या होगी ये समय और परिस्थितियां और वहां की सिचुएशन डिसाइड करेगी। बट कभी भी आप नहीं बोलेंगे इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी अनडिफाइंड है, Indeterminate है। सर हम इसे निकाल नहीं सकते क्योंकि ये रियल नंबर में कोई भी रियल नंबर हो सकता है, any real number can be a answer infinity minus infinity. चलो अब ऐसा ही एक नंबर मैं आपको और दिखाता हूं, मैजिक है, आज लग रहा है ना कुछ मैजिक हो रहा है। 0/0, लोग कहते हैं सर किसी भी चीज को जीरो से डिवाइड करते हैं इन्फिनिटी आती है। नहीं, अगर हम किसी भी नॉन जीरो नंबर को जीरो से डिवाइड करते हैं तो इन्फिनिटी आता है, लेकिन अगर जीरो को ही जीरो से डिवाइड करें तो क्या आएगा? चलो बच्चों एक छोटी सी एक्सरसाइज करते हैं। हमने मान लिया y is equal to zero by zero. अब हमें क्या निकालना है बच्चों? y। क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, जरा इस जीरो से क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, क्या आएगा अगला step? Zero into y is equal to zero. अब बताओ वाई क्या हो सकता है? <laughs> वाई वन हो सकता है, यस, क्योंकि जीरो में अगर वन का मल्टीप्लाई करें जीरो ही आएगा। वाई सेटिस्फाई कर रहा है इस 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 इक्वेशन को, वाई इसका सोल्यूशन है। ओके, वाई टू भी हो सकता है, two into zero is equal to zero. Y three भी हो सकता है, डॉट डॉट डॉट, मतलब वाई टेन भी हो सकता है, वाई वन लाख भी हो सकता है, वाई टू लाख भी हो सकता है, वाई माइनस थ्री भी हो सकता है, वाई माइनस हंड्रेड भी हो सकता है। तो कोई भी रियल नंबर आंसर हो सकता है वाई का। Such kind of numbers are called indeterminate numbers. ये अनडिफाइंड नहीं है, ये Indeterminate है, जिन्हें हम निकाल नहीं सकते। कोई हमें बता देगा तो हमें पता चल जाएगा कि यहां पर जीरो बाई जीरो की वैल्यू क्या है, क्योंकि जीरो बाई जीरो कुछ भी हो सकता है। It may be any real number my dear. Such kind of numbers are called indeterminate numbers. दोस्तों, अगर आपको जरा सा भी ये वीडियो अच्छा लगा हो और आपको एक नॉलेज मिली हो कि एक Indeterminate number का सिग्निफिकेंस क्या होता है, मतलब क्या होता है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। यही हमारी गुरु दक्षिणा है। इलेवंथ ट्वेल्थ क्लास का बच्चा भी इस बात को जान जाइए क्या होता है। और हम लोग हर चैनल पे हैं, चाहे टेलीग्राम हो, फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, AMIT KAKKAR SPEAKS को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे साथ बने रहें। हम ऐसे ही छोटे छोटे वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे और आपकी परफॉर्मेंस को कहीं ना कहीं बढ़ाते रहेंगे। यही इस चैनल का उद्देश्य है। जय हिंद, नमस्कार।